आज की इस वीडियो में बात करेंगे Corn, जिसे मक्का या भुट्टा भी कहते हैं, उसके बारे में। दोस्तों, Corn को ऐसे तो खेतों में लगाया जाता है, लेकिन आप इसको घर पे भी बहुत ही आसानी से गमले, ग्रो बैग या ज़मीन या क्यारी में लगा के ग्रो कर सकते हैं। और घर पे भी उगाए Corn में इस तरह से आपके पूरे भर भर के बाज़ार में मिलने वाले Corn की तरह ही दाने बनेंगे। तो इसके लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना है, क्या-क्या सावधानी बरतनी है, बीज लगाने से लेके Corn तोड़ने तक की पूरी अपडेट होगी, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। Corn को ऐसे तो साल भर इंडिया में लगा के ग्रो किया जाता है, लेकिन इसका जो मेन ग्रोइंग सीज़न होता है वो है स्प्रिंग सीज़न, यानी फरवरी, मार्च, अप्रैल के टाइम पे, और दूसरा बरसात यानी खरीफ सीज़न। साथ ही बरसात यानी मानसून ख़त्म होने के तुरंत बाद भी, जैसे सितंबर के टाइम से भी इसकी खेती की जाती है। और जिन स्टेट में सर्दियों में बर्फ़ नहीं गिरती वहाँ विंटर में भी इसकी खेती की जाती है। तो Corn यानी मक्का को लगाने के लिए आप सबसे पहले अच्छी क्वालिटी के बीज को ले लें। Corn के बीज आपको चाहिए तो बीज आपको ऑनलाइन gardeningcentre पे मिल जाएंगे, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अब इसके बीज की वैरायटी की बात करें तो इसमें आपको तीन तरह के बीज मिल जाते हैं। एक नॉर्मल Corn या स्वीट कॉर्न के बीज, दूसरा आपको baby corn के भी बीज मिल जाएंगे, यानी baby corn जिसे, जिसकी सब्जी या baby corn चिलीज़ वगैरह बनाई जाती है, उसके भी बीज अलग से आते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको मल्टी कलर के Corn, जिसमें रंग बिरंगे दाने बनते हैं, उसके भी बीज बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। अब बात करें Corn को ग्रो करने के लिए गमले या ग्रो बैग के साइज़ की, तो एक पौधे के लिए आपको कम से कम 10 या 12 इंच का गमला या ग्रो बैग यूज़ करना है। बाकी सबसे बेस्ट होता है इस तरह के चौड़े container में Corn को लगा के ग्रो करना, जिसमें आप कम से कम 4 से 5 Corn के बीज एक बार लगाकर ग्रो कर सकें। या फिर आप एक सिंगल जैसे 10 या 12 इंच के ग्रो बैग में भी Corn लगा रहे हैं तो कोशिश करें एक साथ 4 से 5 गमलों में Corn के बीज या पौधे लगाने की, ताकि आप एक जगह पे 4 से 5 Corn के पौधे रख सकें। इसके क्या फ़ायदे हैं उसको मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। और अगर Corn खेतों या ज़मीन में लगाई जा रही है तो आप इसको किसी भी तरह की मिट्टी में लगा के ग्रो कर सकते हैं, लेकिन गमले या ग्रो बैग में ग्रो करने के लिए आपको इसको ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन रिच मिट्टी बना के देनी होगी।
तो उसके लिए 50% आप नॉर्मल garden सॉइल ले लें और उसमें आप 30% सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या किचन वेस्ट कंपोस्ट मिला लें और बाकी 20% आप इसमें रेत या फिर कोकोपिट की मात्रा को मिला लें। अब Corn को ग्रो करने के लिए मैं यहाँ पे 24 बाय 12 इंच का ग्रो बैग यूज़ कर रही हूँ। बीज लगाते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि आपको Corn के बीज को कम से कम डेढ़ से दो सेंटीमीटर या एक इंच अंदर मिट्टी के लगाना है, तभी जो पौधे हैं वो ज़्यादा मजबूत निकलेंगे। और इस साइज़ के 24 बाय 12 इंच जैसे ये ग्रो बैग है, तो इस साइज़ के ग्रो बैग में आप 7 से 8 Corn के दाने या पौधे लगा के ग्रो कर सकते हैं। Corn के बीज को डायरेक्टली मिट्टी या ज़मीन में लगाकर ही ग्रो करना चाहिए। इससे पौधे ज़्यादा मजबूती से निकलते हैं और अच्छी तरीके से ग्रो करते हैं। बाकी आप चाहें तो अलग से पौधा तैयार कर भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। अब गमले या ग्रो बैग को लेके बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है लोगों को, तो आप देखो यहाँ पे जो है ये 18 बाय 15 इंच का ग्रो बैग है। इस साइज़ के ग्रो बैग में आपको 4 से 5 Corn के बीज लगा के ग्रो करना है। आप Corn के बीज को इस तरह से जर्मिनेट कराकर यानी अंकुरित कराकर भी लगा सकते हैं। तो आप देखो ये baby corn के बीज हैं जिसको मैंने पहले जर्मिनेट करा लिया है, उसके बाद मैं लगा रही हूँ। baby corn के लिए आप थोड़े छोटे container का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये 15 बाय 15 इंच का ग्रो बैग है, इसमें मैं 4 baby corn के पौधे लगा के ग्रो करूँगी। बीज लगाने के बाद आपको अच्छी तरीके से पानी दे देना है और जब तक कि बीज में जर्मिनेशन यानी बीज उगना ना स्टार्ट हो जाए, मिट्टी में आपको अच्छी तरीके से नमी बना के रखनी है। 3 से 4 दिन के अंदर या मैक्सिमम 5 से 6 दिन में ही Corn के बीज जो है वो अंकुरित हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं जितने भी बीज हमने लगाए थे सारे के सारे बीज जो हैं वो अच्छी तरीके से अंकुरित हो गए हैं, यानी पौधे बाहर निकल आए हैं।
18 बाय 15 इंच का ग्रो बैग है ये। इसमें मैंने पाँच जो है Corn के दाने लगाए थे और पाँचों के पाँचों पौधे जो हैं आप देख सकते हो मिट्टी से बाहर निकल आए हैं। और ये Corn के बीज लगाने के लगभग 25 से 30 दिन बाद की अपडेट है। आप देख सकते हैं पौधे जो हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से और स्वस्थ तरीके से ग्रो हो रहे हैं और अब इनके पत्तों का जो साइज़ है वो भी अब चौड़ा होने लगा है। और ये 24 बाय 12 इंच का ग्रो बैग है जिसमें मैंने आठ Corn के दाने लगाए थे और आप देख सकते हैं पूरी 100 परसेंट जर्मिनेशन रेट है। सारे के सारे बीज उगे और सभी आठों पौधे बहुत ही अच्छी तरीके से और हेल्दी तरीके से ग्रो हो रहे हैं। मक्का ग्रो करते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इसको फुल सनलाइट में रख के ग्रो करना है, जहां इसको दिन की कम से कम छः से सात घंटे की धूप मिल सके, तभी पौधे अच्छी तरीके से ग्रो होंगे और उसमें आगे जाके ज़्यादा मात्रा में Corn यानी मक्का लगेंगे। साथ ही पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए टाइम टू टाइम आपको उसको अच्छे से फर्टिलाइज यानी समय समय पे खाद देते रहना है। खासकर जब आपका पौधा लगभग 25 से 30 दिन यानी एक महीने का हो जाए, तब आपको पौधे की मिट्टी की हल्की गुड़ाई इस प्रकार से कर देनी है। जड़ों के पास से ज़्यादा गुड़ाई नहीं करें, एक दो इंच दूर से गुड़ाई कर आप Corn में नाइट्रोजन रिच खाद, जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा है, वैसे खाद का इस्तेमाल करें। तो इसके लिए आप सड़ी हुई गोबर की खाद का इस्तेमाल करें। plant जितने भी लगाए हैं उस अकॉर्डिंग आपको देना है। तो यहाँ पे मैं चार से पाँच से छः मुट्ठी गोबर की खाद डाल रही हूँ। अब मक्का ग्रो करते वक्त एक सबसे बड़ी समस्या आती है कि इसके पौधे जो हैं वो हवा में टूट के बहुत जल्दी गिर जाते हैं अगर तेज़ हवा चलती है तो। इसके लिए आप जब आपके पौधे लगभग एक महीने के हो जाएं, यानी थोड़े एक से दो फुट के हो जाएं, उसके बाद आप इसमें मिट्टी चढ़ाया करें, यानी ऊपर से मतलब एक गमला या डेढ़ गमला लगभग मिट्टी डाल दें हर बीस दिन में या पच्चीस दिन में एक बार। इससे पौधे की जड़ें जो है वो मिट्टी के साथ मजबूती से खड़ी रहेंगी और जल्दी से टूट कर गिरेंगी नहीं।
और ये लगभग 45 से 50 दिन बाद की अपडेट है। आप देख सकते हैं Corn के जो पौधे हैं वो काफ़ी बड़े हो गए हैं और इनकी जो स्टेम यानी जो तने की मोटाई है, थिकनेस, वो भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है और पत्ते भी काफ़ी चौड़े-चौड़े हो गए हैं। अब पौधे लगभग जब 45-50 दिन के हो जाएं, मतलब उसमें मक्का लगना स्टार्ट होंगे, उससे पहले भी आप अच्छी तरीके से मक्का के पौधे को फर्टिलाइज यानी खाद दें ताकि उसमें ज़्यादा मात्रा में Corn लगे और दाने अच्छी तरीके से बने। खाद के तौर पे यहाँ पे मैं ऑल पर्पस जो लिक्विड एसिड Fertilizer है उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको बनाने का तरीका ऑलरेडी मैंने बताया हुआ है, जिसकी लिंक मैं एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। इस वीडियो में बताकर वीडियो को और ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी, तो आप चाहें तो वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। और ये लगभग 60 से 65 दिन बाद की अपडेट है। आप देख सकते हैं अब Corn के plant में Corn जो है उसके कॉब लगना स्टार्ट हो गए हैं। आप देखो सभी plant में Corn कॉब्स आ गए हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं एक plant में दो-दो Corn कॉब्स भी आ रहे हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं एक ऊपर ऑलरेडी Corn लग गया है और दूसरा ये नीचे से निकल रहा है। इसी तरह यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इस plant में भी दो Corn कॉब एक साथ आ रहे हैं। यहाँ से आप देखो एक निकला है और ये नीचे से एक और निकल रहा है। तो बीज की क्वालिटी आप अच्छी यूज़ करोगे, मिट्टी आप अच्छी बनाएंगे, गमले या ग्रो बैग की साइज़ आप सही रखेंगे, तो इसी तरह से ऑर्गेनिक तरीके से ग्रो करने के बावजूद भी एक से ज़्यादा Corn आपके भी plant में लगेंगे। और ऊपर से ये जो Corn के, जिसे बाली कहते हैं या इंग्लिश में इसे Corn के टसल्स कहते हैं, ये Corn के एक्चुअली मेल फ्लावर्स होते हैं। इसी में पॉलन होता है यानी पराग होता है। ये टसल्स यानी मेल फ्लावर्स में जो पॉलन होते हैं, इसका झड़ के जो ये Corn कॉप्स होते हैं, इसमें जो ये बाल होती है, ये आपको जो दिख रही है ये रेसे टाइप, इनमें पॉलन का गिरना ज़रूरी होता है। पॉलन के गिरने के बाद ही इसमें जो है वो दाने बनना अंदर स्टार्ट होते हैं। जितनी ज़्यादा मात्रा में ऊपर से पॉलन यानी टसल से पॉलन नीचे Corn के रेसे यानी बाल पे गिरेगा, उतनी ही अच्छी तरीके से और उतनी ज़्यादा मात्रा में Corn में दाने बनेंगे।
इसको आपको अलग से पॉलिनेट करने की ज़रूरत नहीं होती, हवा वगैरह चलती है तो उसी से पॉलन ऊपर से झड़ के नीचे गिरते रहते हैं। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि जब भी आप लगाओ तो एक साथ चार से पाँच Corn के plant साथ में लगाएँ। इससे पॉलिनेशन अच्छी तरीके से होता है और Corn में दाने ज़्यादा मात्रा में बनते हैं। अब ये लगभग सत्तर दिन बाद की अपडेट है। आप देख सकते हैं जो Corn प्लांट्स में Corn लगे हैं उसकी मोटाई अब ज़्यादा बढ़ने लगी है, मतलब इसमें अब दाने बनना स्टार्ट हो गए हैं। और अभी भी आप देखो नीचे से नए नए Corn निकल रहे हैं इसमें। आप देख सकते हैं इसका साइज़ जो है अब काफ़ी मोटा हो गया है। इसका मतलब ये है कि अब इसमें दाने बन रहे हैं और कुछ दिन में ये तोड़ने के लिए रेडी हो जाएँगे। और ये 18 बाय 15 इंच वाले ग्रो बैग में लगे हुए Corn की अपडेट है। जब लगे हुए जो Corn होते हैं यानी Corn कॉप्स होते हैं, उसके जो रेसे यानी बाल हैं वो थोड़ा सूखने लगे और Corn के पत्तों का जो कलर है वो थोड़ा फेड होने लगे, तब आप समझ जाना कि Corn जो है वो बिल्कुल हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है। या फिर आप चाहें तो पत्तों को हटाकर अंदर दाने चेक कर सकते हैं, हल्का खोलकर, फिर आप उसकी हार्वेस्टिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और ये जो है ये 24 बाय 12 इंच वाले ग्रो बैग में लगे हुए Corn के plant हैं। इसमें भी आप देख सकते हो सभी plant में बहुत ही अच्छे और बड़े-बड़े साइज़ के Corn लगे हैं। Corn की वैरायटी पे डिपेंड करता है, जनरली 70 से 80 से 90 या 100 दिन में Corn हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाते हैं। अब देखो Corn के जो plant है उसकी जड़ों ने पूरे मिट्टी को अच्छे से जकड़ लिया है ताकि plant जो है वो गिरे नहीं। तो चलिए दोनों ही ग्रो बैग में लगे हुए Corn की एक एक कर हार्वेस्टिंग करते हैं।
तो ये रही Corn की ओवरऑल हार्वेस्टिंग। मैं आपको खोल कर इसके दाने दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें दाने बने हैं और बिल्कुल बाज़ार में मिलने वाले Corn की तरह ही हैं। तो आप भी इसी तरह घर पे बहुत ही आसानी से Corn यानी मक्का को लगा के ग्रो करें और उससे अच्छी हार्वेस्टिंग लें। बीज की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो वहाँ से बीज खरीद सकते हैं। बाकी पूरी अपडेटेड वीडियो थी तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाएं और चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।